जो पहले हम जो पहले कर रहे थे ना लूप जो लगाया है वो उसको मैं दोबारा से मैं भी करके दिखा देता हूँ आपको, ताकि आपको मसला ना हो। अच्छा, ये कोड था जिसके ऊपर मैंने प्रॉब्लम ऊपर आपको लिख के दी थी कि आपने करना क्या है कि इस पर लूप चलाना है। सही है, किसी भी अरे के ऊपर लूप चलाया जा सकता है। ये ऑब्जेक्ट वाली अरे है, हम यहाँ से सिंपल ये यूज़र नेम वाली अरे ले देते हैं और इस पे सिंपली अगर हमने ये सारे यूज़र नेम प्रिंट करने हैं तो हम क्या कर सकते हैं, एक फॉर लूप चला सकते हैं और उस फॉर लूप के अंदर इंडेक्स होगा। यहाँ पे मैंने इसको अरे की लेंथ से लेस देन तक चलाना है, इंडेक्स प्लस प्लस। और यहाँ पे अगर हम नॉर्मली यूज़र नेम में से पहला यूज़र नेम गेट करना है तो हम ज़ीरो लिखते हैं, लेकिन हमें पता है ये जो इंडेक्स है या आई जिसको बोल रहे हैं या इंडेक्स बोल रहे हैं, ये ज़ीरो ही है अभी। जब ये दूसरी दफ़ा लूप चलेगा तो वन हो जाएगा, इट्स ऑन। तो मैं क्या कर रहा हूँ, <clears throat> इस यूज़र नेम के अंदर इंडेक्स पास करके एलिमेंट गेट कर रहा हूँ। तो एक्चुअली मुझे क्या मिल रहा है, जब यूज़र नेम ब्रैकेट लगा के मैं ज़ीरो लिखूँ तो मुझे उमर मिलता है, वन लिखूँ तो अली मिलता है, टू लिखूँ तो naveed मिलता है। तो अगर मैं यहाँ पे इंडेक्स पास कर दूँ तो हमें पता है कि इंडेक्स की वैल्यू ज़ीरो है, फिर प्लस प्लस हो गई वो वन हो जाएगी, टू हो जाएगी। तो जब बार बार चलेगा तो एलिमेंट में डिफरेंट डिफरेंट डाटा आएगा, हर दफ़ा एक दफ़ा चलने पे डिफरेंट डाटा आएगा। जब वो डिफरेंट डाटा आएगा तो उसको मैं यहाँ पे <clears throat> प्रिंट कर सकता हूँ यूज़र नेम, और आगे मैं <clears throat> यूज़र का नाम प्रिंट कर सकता हूँ। सही है। तो इससे क्या होगा कि सॉरी एलिमेंट, अदरवाइज तो पूरी अरे प्रिंट हो जाएगी ना। यूज़र नेम है तो इसको मैं यूज़र नेम है ना तो यूज़र नेम भी कर सकते हैं, ये एक यूज़र नेम है ना सिंगल। इसको रन करने के लिए वही पुराना तरीका, क्या करेंगे हम, टी एस सी और node index dot J S. तो आप देखो यूज़र नेम उमर अली naveed तीनों बारी बारी वो प्रिंट कर रहा है स्क्रीन के ऊपर। सही है। तो ये जो है इसके अंदर हमारा सिस्टम चल गया। अब इसी तरह अगर इस अरे में ये स्ट्रिंग थी तो ऐसे ही हमने गेट कर लिया। यही कोड अगर मैं लिख दूं और इसको मैं चला दूं कार्स के ऊपर तो मेरा सिनेरियो डिफरेंट हो जाएगा। देखिएगा कि मैं यूज़र नेम की जगह पे कह रहा हूँ कि कार्स की लेंथ तक चले और फिर कार के इंडेक्स में से फर्स्ट इंडेक्स को निकाल रहा हूँ, तो इसमें मुझे क्या मिलेगी, एक कंप्लीट कार, यानी कि एक ऑब्जेक्ट मिलेगा। अगर मैं इसको प्रिंट करूँगा तो मुझे इस वक्त क्या प्रिंट होगा लूप के अंदर? एक वैल्यू प्रिंट होगी या पूरा कार? पूरी कार प्रिंट होगी क्योंकि वो एक ऑब्जेक्ट है। तो मैं अगर इसको कंपाइल करता हूँ, रन करता हूँ, ये देखें पूरा ऑब्जेक्ट प्रिंट हो रहा है जिसमें तीनों जो हैं वो प्रॉपर्टीज़ आ रही हैं। अगर मैंने किसी एक प्रॉपर्टी को प्रिंट करना है तो मुझे क्या करना है, कार डॉट ईयर, सही है, तो वो जस्ट ईयर को प्रिंट कर देगा क्योंकि पूरा ऑब्जेक्ट था तो वो सिर्फ डेफिनेटली टी एस सी करना पड़ेगा ऐसे, सही हो गया। तो ये चीज़ हमारे पास चल जाएगी। अच्छा, अब नेक्स्ट हमने क्या करना है कि अच्छा ये हम ऐसे भी लिख सकते हैं और इसको वेरिएबल बना के एक नए वेरिएबल में स्टोर करने की भी ज़रूरत नहीं है। ये मैंने कंसेप्ट दे दिया कि आप कार का वेरिएबल बना के डॉट लगा के भी कर लो, या आप एक ऐसा ऑप्शन करो कि जिसके अंदर क्या हो, car dot car index pass कर दिया हमने इधर डायरेक्टली, सॉरी कार्स के अंदर इंडेक्स पास कर दिया और डॉट ईयर। तो दोनों बात सही है ना, हमने वहीं पे पूरा ऑब्जेक्ट रीड किया और साथ में हमने ईयर निकाल लिया, उसको किसी वेरिएबल में स्टोर नहीं किया, तो दोनों में आंसर हमारे पास सेम आए। इसी तरह अगर हमने कंपनी ऐड करनी है तो यहाँ पे हम कंपनी लगा देंगे, सही है। तो ये हमारे पास चल रहा है इस तरह सिस्टम। तो आइडिया ये है कि अब हम एक array के अंदर लिस्ट ऑफ ऑब्जेक्ट रख सकते हैं, उसको फेच भी कर रहे हैं, पूरा ऑब्जेक्ट भी शो कर सकते हैं, कोई एक की उस ऑब्जेक्ट में से भी शो कर सकते हैं और सारा सिस्टम जो है उस पर रन कर सकते हैं। अगर मैं आपको ये बोलूँ कि कंपनी होंडा है और जस्ट उसकी प्राइस शो करो तो फिर मुझे क्या करना पड़ेगा,
ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਭੇਜ ਦਿਓ।
कंपनी होंडा वाला ईयर सिर्फ शो करना है, फिर क्या करना पड़ेगा,
ਕਲਾਸ ਪਾ ਦਿਓ।
इफ लगा दूँ, इफ लगानी पड़ेगी ना। तो अब, अब आप लोग देखिएगा मैंने क्या किया, कंपनी इक्वल टू होंडा, और अगर कंपनी होंडा के इक्वल है तो फिर उसका प्रिंट क्या करो, कंपनी इंडेक्स डॉट ईयर। अच्छा, अब यहाँ पे देखिएगा कि मैंने ये इंडेक्स रीडिंग टू टाइम्स की है, तो हर एक दफ़ा करने पे थोड़ा टाइम तो लगता होगा ना उसको। तो अब मेरे पास ये वाला ज़्यादा बेटर सिंटेक्स है कि मैं क्या करूँ, कार डॉट एक ही दफ़ा इंडेक्स रीड करके कार में रख लूँ और फिर जितनी दफ़ा मुझे चाहिए उसी को यूज़ कर लूँ।
अब मैं यहाँ से इंडेक्स वाला डायरेक्ट वाला सिंटैक्स, क्योंकि देखो एक वेरिएबल बन गया उसमें पूरा वेरिएबल है, तो बार बार पूरी अरे में से एक इंडेक्स के ऊपर गेट करके फिर डॉट लगा के बार बार वो करना वो ज़्यादा टाइम कंज्यूमिंग है एज़ कंपेयर टू एक ही दफ़ा वेरिएबल में पूरा ऑब्जेक्ट रख लो और उसको फिर रीड करते जाओ। स्ट्रेटजी हम समझ, अगर सिर्फ एक ही दफ़ा है तो डायरेक्टली भी कर सकते हैं, फिर ज़्यादा बेहतर है कि डायरेक्टली करें। उसकी रीज़न क्या है कि एक ही दफ़ा है, फिर वो अगर हम डायरेक्टली नहीं कर रहे, ऐसे कर रहे हैं और सिर्फ यूज़ भी एक ही दफ़ा हो रहा है जैसे यहाँ पे हो रहा है, तो फिर दो दफ़ा परफॉर्मेंस, मतलब एक एक्स्ट्रा वेरिएबल बन रहा है, रैम एक्स्ट्रा कंज्यूम हो रही है, सही है। लेकिन अगर हम ऐसे नहीं करेंगे, दो दफ़ा यूज़ हो रहा है car dot company car dot number, तो अब हम इसका एक ऑब्जेक्ट एक वेरिएबल में सेव कर लें तो ज़्यादा बेहतर है। उसकी रीज़न क्या है, क्योंकि टू टाइम यूज़ हो रहा है तो टू टाइम इंडेक्स रीडिंग करना ज़्यादा टाइम कंज्यूमिंग है। तो हमने एक ही दफ़ा इंडेक्स को रीड करके कार में रख लिया और दो दोनों दफ़ा चेक कर लिया। अब अगर सिर्फ होंडा की कार है तो फिर ये हमें मॉडल पर शो करेगा। मे बी होंडा के लिए मैंने एच छोटा लिखा हुआ है और यहाँ पे मैंने बड़ा लिख दिया है, तो इसलिए एक ही दफ़ा आ रहा है, सही है। इस तरह और भी कंडीशंस बन सकती हैं, इनके प्रॉब्लम स्टेटमेंट्स तो चेंज हो सकती हैं ना बार बार, तो डिफरेंट डिफरेंट हम कर सकते हैं और डिपेंड्स ऑन our need कि हमारी नीड जो है वो कैसी है। लेकिन ओवरऑल आइडिया हो गया कि ये प्रॉब्लम मैंने आपको क्या दी थी कि हमने लूप चलाना था, लूप चला के एक एक ऑब्जेक्ट हमें मिल रहा है, उस ऑब्जेक्ट में से हम कीज़ लेके उसको शो कर सकते हैं, कंडीशंस कर सकते हैं, बट डिपेंड करता है कि हम किस तरह की कंडीशंस जो हैं वो करना चाह रहे हैं, समझ रहे हो। तो इसको हम ऐसा सिस्टम जो है वो चला सकते हैं। तो हमने फॉर लूप को थोड़ा अंडरस्टैंड कर लिया। अब हम थोड़े से अब अपना स्टेट हमने बेसिक जो है ना, बेसिक प्रोग्रामिंग वो हमने कर लिया अब इस वक्त तक ना, मतलब जो बेसिक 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 जितने कंसेप्ट थे जो लैंग्वेज में चाहिए होते हैं वो सारे स्ट्रक्चर कंसेप्ट हम डिस्कस कर चुके हैं। अब हम एडवांस TypeScript को पढ़ना जा रहे हैं, मतलब जो बेसिक TypeScript थी वो हमने सीख ली है। अब हम एडवांस TypeScript पढ़ने जा रहे हैं कि एडवांस में हमारे पास क्या क्या ऑप्शंस हैं और कैसे कैसे चीज़ें जो हैं वो इस्तेमाल होती हैं, सही है। अच्छा, एडवांस TypeScript के अंदर मुझे अब क्या करना है, सबसे पहले कि एडवांस TypeScript के लिए ये ना एक रिपोजिटरी है हमारे पास, Panaverse लर्न TypeScript करके। इसके अंदर ये एडवांस TypeScript की सारे लेक्चर्स रिकॉर्डेड हैं, मतलब सॉरी सारे फोल्डर्स बने हुए हैं एडवांस टॉपिक्स के। तो हम क्या करेंगे, अच्छा इसमें से मोस्ट ऑफ देम हमें ऑलरेडी आते हैं क्योंकि हमने बेसिक अच्छी तरह कवर कर लिया ना। हम एक एक टॉपिक को पकड़ेंगे, जैसे हेलो वर्ल्ड इन TypeScript. अब हेलो वर्ल्ड तो हमने कभी का कर लिया हुआ है, तो ये हमारा मतलब हो गया काम। वो मतलब हम अगर इसका कोड भी देखें तो उसमें वो कंसोल एक लगा हुआ है और उसके अंदर जो है वो हेलो वर्ल्ड का मैसेज प्रिंट हो रहा है, तो इसमें कोई ख़ास काम नहीं है। अच्छा, इसी तरह अगर हमने जाना है उसके सेकंड स्टेप पे, तो उसको यानी कि जो चीज़ें हमने नहीं की हुई एडवांस में, जैसे जेसन क्या है, उसकी क्या कॉम्प्लिकेशंस हैं, वो हम साथ साथ कवर करते जाएंगे और जो हमने ऑलरेडी कर ली हुई हैं उसको हम रिवाइज करते जाएंगे। तो एडवांस TypeScript हम यानी कि ये सारे स्टेप्स कवर कर लें तो हमारी TypeScript जो है वो ख़त्म हो जाएगी। सही है। तो अब हमने उसको शुरू करने के लिए थोड़ी चीज़ें हमें एक्स्ट्रा सीखनी है, उसकी अंडरस्टैंडिंग हम बनाएंगे।